Hello everyone, welcome to AgriTime. Now learn agriculture with me. Dear Agrians, जैसा कि आप सभी को पता है हमारी सीरीज चल रही है CGPAT, MPPAT, UPCATET और CUET ICAR 2024 exam के लिए क्रैश कोर्स 60 डेज़ का, जिसमें AGRONOMY का चैप्टर 2 irrigation ड्रेनेज का ये आपका सेकंड लेक्चर है, यानी कि क्लास 2 है। क्लास 1 मैंने अपलोड कर दिया है ऑलरेडी, आपने अगर नहीं देखा तो ज़रूर देखें। जब तक आप क्लास 1 को नहीं देखोगे क्लास 2 आपको समझ में नहीं आने वाला है। तो क्लास 1 का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या फिर जो अलग से प्लेलिस्ट बनी है क्रैश कोर्स का, उसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से ईजिली उसको वॉच कर पाएंगे। ठीक है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल बटन में ऑल प्रेस कर लीजिए। आपको इसी तरीके से वीडियो क्लास, वीडियो लेक्चर और क्विज टेस्ट मिलते रहेंगे टाइम टू टाइम। चलिए, तो हमने पिछली क्लास में जो है वो डिस्कस किया था आपका जो सिंचाई की जो विधियां हैं, ठीक है ना, तो उनमें मैंने आपको एक बता दिया था सरफेस irrigation, क्या एक बता दिया था सरफेस irrigation. दूसरा जो हमारा बताया था आपका अधोपृष्ठ विधि, यानी कि जिसको अपन सब सरफेस बोलते हैं। ठीक है, तो चलिए थोड़ा सा अधोपृष्ठ विधि को थोड़ा सा यहाँ पे रिवाइज कर लेते हैं। तो इस विधि का प्रयोग विदेशों में होता है। भारत में अ, केरल में नारियल के बगीचे में इस विधि का उपयोग सर्वाधिक देखा गया है। गुजरा-, गुजरात और कश्मीर में सब्जियों की खेती हेतु यह सिंचाई, अ, महंगी विधि होती है और पश्चिमी देशों में सर्वाधिक प्रयोग में, अ, ली जाने वाली मेथ-, अ, विधि होती है या मेथड होती है, जो आपका सब सरफेस जो मैं आपको मेथड बता रहा हूँ ये, ठीक है ना। इसमें क्या होता है, अ, सहायक पाइपलाइन जो है ना उसको छिद्रित करके, अ, एक लंबवत, अ, जो आपकी, अ, अ, जो मुख्य पाइपलाइन है उससे आपकी क्या होती है, जुड़ी होती है। इसलिए इस विधि का प्रयोग भी आपका क्या है, अ, बहुतायत मात्रा में मतलब कि नहीं किया जाता, चुनिंदा कुछ-कुछ जगहों में इस विधि का प्रयोग जो है वो आपका किया जाता है। देन, अ, हम आ जाते हैं स्प्रिंकलर मेथड, जो कि आपका थर्ड मेथड है। स्प्रिंकलर मेथड या फवारा मुथ-, अ, मेथड या फिर इसी को बौछारी सिंचाई विधि के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले तो ये जान लेते हैं कि बौछारी सिंचाई विधि या स्प्रिंकलर irrigation मेथड जो है या फवारा, अ, विधि जो है सिंचाई की, ये क्या होती है। तो देखो, सिंचाई की इस विधि में जल का वितरण स्प्रे या वर्षा की बूंदों के रूप में दिया जाता है, उसे हम स्प्रिंकलर मेथड के नाम से जानते हैं। ठीक है ना। और अगर बात करें भौरा-, भारत में बौछारी सिंचाई विधि का सर्वाधिक क्षेत्रफल कहाँ पर है, तो सर्वाधिक इसका जो क्षेत्रफल है वो आपका हरियाणा में है। ठीक है, इसका प्रयोग भारी क्ले मृदा में नहीं किया जाता, ये चीज़ आपको याद रखनी है। इस विधि में क्या होता है, जल का एक समान वितरण होता है। ठीक है, और इसमें एक चीज़ याद रखिएगा, इसमें जो जल प्रवाह है उसका जो दर है एक हज़ार लीटर प्रति घंटा तक होता है। देखिए 20 से 40 प्रतिशत तक पानी की इसमें क्या होती है, आपकी बचत होती है। और जो लवणीय जो जल होते हैं ना, ठीक है ना, उसका प्रयोग इस विधि में नहीं किया जाता और इस विधि द्वारा पाला ग्रसित फसल का बचाव किया जा सकता है, बिकॉज वो आपका बूंद बूंद टाइप का होगा, मतलब कि जब सिंचाई होगी तो जो निश्चित रूप से जो पाला ग्रसित जो फसल है उसका बचाव किया जा सकता है। दबाव कितना होता है, तो दबाव होता है आपका 2.5 टू 4 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो इतना आपके लिए मतलब आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी हेल्पफुल होंगे। बट कुछ कुछ यहाँ पे पॉइंट्स मैं आपको इससे रिलेटेड और बता देता हूँ। जैसे इस विधि की जल उपयोग क्षमता कितनी होती है, तो इस जो मेथड है स्प्रिंकलर या फव्वारा विधि, इसकी जल उपयोग जो आपकी आ, क्या जी जो क्षमता है यह आपका होता है फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट तक। कितना होता है, फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट तक। और बाकी मैंने इसका जो दबाव है मैंने आपको बता ही दिया है। और इस विधि के द्वारा जो आपका चालीस परसेंट, बीस से चालीस परसेंट तक पानी की बचत होती है, ये भी मैंने आपको बता दिया, ठीक। तो यहाँ पे एक बात और आ जाती है कि इससे और क्या हमें बेनिफिट हो सकता है, तो जिस स्थान पर श्रमिक व जल की कमी हो ना, वहाँ पर भी इस विधि का हम प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पे श्रमिक का जो लागत है वो भी हम यहाँ पे कम कर सकते हैं। और एक चीज़ और है कि यह विधि अधिक ऊंचाई वाले फसलों के लिए क्या होती है, उपयुक्त नहीं होती है। तो ये आपका फवारा या फिर स्प्रिंकलर जो मेथड है ना, ठीक है ना, इसमें कुछ पॉइंट्स ऐड किए हैं मैंने जो कि आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी आपके लिए हेल्प होंगे। चलिए थोड़ा सा इसके बारे में और डिस्कस कर लेते हैं, जो आपका स्प्रिंकलर या फिर फव्वारा विधि है इसके बारे में। चलिए तो सबसे पहले देखिए जो आपका स्प्रिंकलर या फिर आ, बोल सकते हैं बौछारी सिंचाई विधि, तो इसके कुछ अवयव होते हैं या फिर भाग होते हैं या फिर बोल सकते हैं कंपोनेंट ऑफ इस स्प्रिंकलर मेथड, जिसको अपन सी एस एस बोल देते हैं, कंपोनेंट ऑफ स्प्रिंकलर सिस्टम। तो इसमें उतना याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बट कुछ चीज़ें जो मैं यहाँ पे आपको लिखा रहा हूँ वो चीज़ें आपको रिमेंबर रखनी है। फर्स्ट इसका जो आपका कंपोनेंट होता है वो क्या होता है, तो वो होता है आपका पंपिंग यूनिट। क्या होता है, पंपिंग यूनिट। सेकंड जो होता है वो आपका क्या होता है, मुख्य पाइपलाइन, मुख्य पाइपलाइन, ठीक है। थर्ड जो होता है वो क्या होता है आपका, तो सहायक पाइपलाइन, सहायक पाइपलाइन, ठीक है। तो ये तीन आप लिख लिए, नोट कर लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे मैं आपको बताता हूँ इसके और जो आपके क्या है जी कंपोनेंट है। तीन बता दिया, पंपिंग यूनिट, मुख्य पाइपलाइन, सहायक पाइपलाइन। फोर्थ में आता है आपका लेटरल, लेटरल पाइपलाइन, पाइप लाइन, ठीक है। और फिफ्थ में आता है आपका राइज़र, जो आपका ऊपर में होता है, सबसे ऊपर में, ठीक है, राइज़र बोलते हैं उसको। इसके बाद है सिक्स में नोजल, ठीक। इसी से आपका क्या होता है, जो आपका जो पानी है ना वो आपका आ, निकलता है, बाहर आता है समझो। तो ये सिक्स आपके क्या है, बौछारी विधि के अवयव या फिर भाग हैं, कंपोनेंट है। तो इसको आपको क्या करना है जी, रिमेंबर रखना है, याद रखना है, और कुछ नहीं है ज़्यादा, आपको ज़्यादा एकदम से डीपली नहीं पूछता है, ठीक। तो बस इतना चीज़ को आपको क्या है, याद करके रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं ड्रिप IRRIGATION के बारे में। ये फोर्थ नंबर है आपका सिंचाई की विधि में। इसको अपन बूंद बूंद सिंचाई विधि, ड्रिप IRRIGATION मेथड, या फिर इसको माइक्रो IRRIGATION कहते हैं, या टपका विधि, या फिर ट्रिकल विधि के नाम से जाना जाता है। इस विधि द्वारा सर्वाधिक 50 से 70 प्रतिशत पानी की बचत होती है। सिंचाई की सर्वाधिक इसमें क्या होती है, दक्षता होती है। यह विधि इजराइल से आपका क्या है, विकसित किया गया था। इजराइल में कब किया गया था, तो इजराइल में आपका विकसित किया गया था नाइनटीन फिफ्टी नाइन में। और किनके द्वारा, मतलब कि किनके द्वारा विकसित किया गया था या सर्वप्रथम प्रयोग किनके द्वारा किया गया था, तो सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था Simcha Blass, Simcha Blass, Simcha Blass नामक जो व्यक्ति हैं, इन्होंने इसका सबसे सर्वप्रथम क्या है, प्रयोग किया गया था। भारत में सर्वाधिक इसका जो क्षेत्र क्षेत्र है वो आपका कहाँ पे है, तो आपका महाराष्ट्र में है। यह जो विधि है शुष्क प्रदेश व लवणीय मृदा के लिए आपका क्या है, उपयुक्त होता है। अगर सिंचाई जल का लव, सिंचाई जल अगर लवणी हो तो सर्वाधिक इसका क्या है, प्रयोग अपन कर सकते हैं। देखिए ड्रिप विधि द्वारा फर्टिगेशन व हर्बिगेशन दोनों कार्य किए जा सकते हैं। अब कभी-कभी क्वेश्चन में ये पूछ दिया जाता है कि फर्टिगेशन और हर्बिगेशन किसे कहते हैं, तो देख लो फर्टिलाइज़र प्लस IRRIGATION मिला के जो फर्टिगेशन होता है, और आपका हर्बिसाइड प्लस आपका IRRIGATION करे तो आपका क्या है, हर्बिगेशन कहलाता है। यानी कि उर्वरकों को सिंचाई जल के साथ मिलाकर पौधों को देना फर्टिलाइजे फर्टिगेशन कहलाता है। या फिर अ, अ, जो आपका हर्बिसाइड है, शाकनाशी को आपका सिंचाई जल के साथ मिलाकर पौधों तक पौधों को प्रदान करना, वो आपका क्या कहलाता है, हर्बिगेशन कहलाता है। That's clear. नेक्स्ट है, यह विधि फल वृक्षों हेतु सर्वोत्तम विधि है। अधिक अंतरण यानी कि स्पेसिंग दूरी वाली जो फसलें हैं उसमें भी प्रयोग में ली जा सकती है। दाब कितना होता है आपका ड्रिप IRRIGATION का, तो one two two K G per centimetre square, ठीक है ना। और वन आवर डिस्चार्ज मतलब एक घंटे में कितना जो आपका पानी है वो प्रति घंटे बाहर निकलता है तो वो आपका निकलता है अप्रॉक्स फोर लीटर, चार लीटर के हिसाब से निकलता है आपका, एक से चार लीटर मान लीजिए प्रति घंटे के हिसाब से निकलता है। तो ये आपका ड्रिप IRRIGATION से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट है। इसमें एक पाइप होता है, ठीक है ना, इसमें एक पाइप लगी होती है, पाइप का नाम होता है पीवीसी। पीवीसी का फुल फॉर्म होता है पॉलीविनाइल क्लोराइड, ठीक है ना। ये आपका क्या होता है, इस नाम से आपका पाइप होता है और ये आपका इसमें क्या होता है, अलग से लगा होता है, <clears throat> ठीक है ना। पीवीसी के मुख्य पाइप मतलब कि जो पाइपलाइन होता है ना और जो सहायक पाइपलाइन होता है उससे होकर जो आपका ड्रिपर जो होता है ना वो उस तक पहुंचाया जाता है। इससे जो सहायक पाइपलाइन है वो मुख्य पाइपलाइन से लंबवत आपका क्या है, जुड़ी रहती है। और जो आपका हम होल जो करते हैं, ठीक है ना, वो प्रत्येक पौधे के पास जड़ क्षेत्रों में ड्रिपर्स के रूप में आपका जो है वो लगा रहता है। इतना याद रखना बहुत ही है। और एक चीज़ और रख-, याद रखिए कि इस विधि के द्वारा जो जल है उसकी, वैसे मैंने बता दिया आपको कि इस विधि द्वारा सर्वाधिक 50 से 70% तक आपका जो जल है वो आपका बच जाता है, ठीक है। तो इससे ज़्यादा आप आई थिंक आप लोगों को याद रखने की ज़रूरत नहीं है, इतना ही इनफ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है आपका टाइफून, ठीक है ना, टाइफून मेथड, टाइफून या फिर मॉडिफाइड, ये आपका ड्रिप IRRIGATION जो है ना उसी का क्या है, मॉडिफाइड आपका क्या है, मेथड है IRRIGATION का। इस, ये सर्वाधिक किसमें प्रयोग किया जाता है, तो शुगर कैन में प्रयोग किया जाता है, ठीक है, सबसे ज़्यादा शुगर कैन में प्रयोग किया जाता है। इससे पौधे की जो अवस्था होती है ना उसके आधार पर पानी की मात्रा को क्या कर सकते हैं अपन, नियंत्रित कर सकते हैं। दैट्स क्लियर। चलो इसके बाद डिस्कस करते हैं फसल की जल उपयोग दक्षता। फसल की जल उपयोग दक्षता, क्रॉप वाटर यूज इफिशियंसी। तो यह फसल की उपज व वाष्पोत्सर्जन जो आपका एओ ट्रांसपिरेशन है उसका क्या होता है, आपका अनुपात होता है। लाइक यहाँ पे फॉर्मूला आपको दिया गया है डब्ल्यू यू ई मतलब कि water use efficiency equal yield upon आपका एओ ट्रांसपिरेशन, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन दिया रहेगा लेकिन उतना मतलब डीपली आपसे क्वेश्चन में नहीं पूछा जाता, अगर पूछा भी जाएगा तो आपका फॉर्मूला ही पूछा जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मुख्य फसलों की जल उपयोग दक्षता दी गई है, जैसे कि आप देख सकते हैं केजी हेक्टेयर एमएम, ठीक है, केजी पर हेक्टेयर एमएम में यहाँ पे दिया है। जैसे रागी की फसल है फिंगर मिलेट में तो 13.4 केजी पर हेक्टेयर एमएम, गेहूं का होता है 12.6 केजी पर हेक्टेयर एम, मूंगफली का होता है 9.2, बाजरा का होता है 8.0 और चावल का होता है 3.7। सबसे ज़्यादा जो होता है वो आपका रागी फसल की होती है, ओके, ये चीज़ याद रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट है आ, खेत की जल उपयोग दक्षता। पहले हमने क्या पढ़ा, पहले हमने पढ़ा क्रॉप वाटर यूज एफिशिएंसी। अब हम पढ़ रहे हैं खेत की जल उपयोग दक्षता, फील्ड वाटर यूज एफिशिएंसी, ठीक है। तो इसका भी आपका फॉर्मूला ही पूछा जाता है, बट रिमेंबर रखिए कि होता क्या है वो। तो यह फसल की उपज व कुल जल की मात्रा, वाटर रिक्वायरमेंट का अनुपात होता है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं फील्ड वाटर यूज एफिशिएंसी का जो फॉर्मूला है वो क्या होता है, तो Y upon W R, yield upon क्या होता है आपका वाटर रिक्वायरमेंट होता है, ठीक। चलिए इसके बाद नेक्स्ट है सिंचाई जल मापन की विधि, ये बहुत ही आपके लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। देखिए सबसे पहले ओरिफिस दिया है, तो छोटे स्रोतों से प्रवाहित जल को इससे क्या है मापा जाता है, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कह देते हैं आपका orifice measurement of irrigation water, ठीक है, यही कहेंगे। सेकंड में दिया है आपका वियर, ठीक है, सेकंड में दिया है क्या आपका वियर। देखिए यहाँ पे एक चीज़ होती है जो आपका ओरिफिस होता है ना, जो आपका ओरिफिस होता है, तो इसमें क्या होता है जनरली ये जो विधि होती है ना, इसका जो प्रयोग है वो बंद क्षेत्रफल से पानी का जो प्रसार है या प्रवाह जो है उसको ज्ञात करने के लिए किया जाता है। लाइक अगर एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं बता दूं आपको तो वो हो जाएगा आपका क्या, पाइप, ठीक है। फॉर्मूला, चलो फॉर्मूला भी बता देता हूँ। इसका जो फॉर्मूला होता है, जो आपका ओरिफेस है, इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है Q equal C into A, ठीक है, और आपका टू एच जी, ठीक है। फॉर्मूला बस रिमेंबर रखिएगा, ये ओरिफेस का है, ठीक है। और Q का मतलब पानी का प्रवाह घन मीटर में हो जाएगा, C का मतलब जल निकास गुणांक, ठीक है, और आपका A का मतलब क्षेत्रफल, एरिया वर्ग मीटर में, ठीक है। तो ये चीज़ है। आ, अगर उसके बारे में और जानना है तो ये जो आपकी विधि है, तो एक वर्षीय फसल में सिंचाई की आवश्यकता तब पड़ती है जब मृदा आर्द्रता का प्रतिशत घटकर 40 से 50 प्रतिशत तक रह जाती है, तब की स्थिति में आपका जो ओरिफेस है इसका जो यूज़ है वो अधिकतर किया जाता है। देन है वियर्स, सेकंड में देखिए वियर दिया गया है। तो सिंचाई नाली, सिंचाई की नाली में प्रवाहित जल को मापा जाता है उस कौन से मतलब मेथड से, तो आपका वियर से, ठीक है। वियर का सामान्य सूत्र Q equal C L H होता है, ठीक है, Q equal C L H आपका होता है, ठीक है। इसके बाद है दबे हुए वियर या फिर जिसको अपन सप्रेडेड वियर बोलते हैं, ठीक है ना, का जल प्रवाह संबंध क्या होता है, तो इसका जो ये आपका क्या होता है सप्रेस्ड वियर जो है ना, दबे हुए वियर, इसको अपन आयताकार वियर के नाम से भी जानते हैं। तो इसका जो है जल प्रवाह संबंध होता है zero point zero one eight four L into H power the three upon two. ये इसको याद रखना है, ये क्वेश्चन में कभी-कभी आपसे क्या है पूछ दिया जाता है, ठीक है। देन है वी नोच मेथड बोल सकते हैं या फिर 90 degree V notch weir, 90 V notch weir. यह एक सर्वोत्तम यंत्र है। इसमें जल प्रवाह का सूत्र पूछा जाता है भाई, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में, तो इस चीज़ को रिमेंबर रखिएगा कि equal zero point zero one three eight H point twenty five, ठीक है, सॉरी पावर दी ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो इस चीज़ को क्या करना है आपको रिमेंबर रखना है। वी नोच बोल रहा है तो इसको अपन त्रिकोणीय वियर के नाम से भी जानते हैं। क्या जी, इसको त्रिकोणीय वियर के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद है पार्सल या पार्सल फ्लूम या फिर वेंचुर फ्लूम, ठीक। तो ये पार्सल फ्लूम और वेंचुर फ्लूम क्या होता है, तो यह वीवर वियर और व ओरिफिस का क्या है, मिश्रित रूप होता है, ठीक। दोनों का ही क्या होता है, मिश्रित आपका क्या है, रूप होता है। चलिए, तो इतना तो आई थिंक आप सभी को जो है वो अच्छे से जो है वो समझ में आ गई होगी। चलिए, अब जो सिंचाई जल का जो मापन है उसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे डिस्कस करते हैं। जैसे फर्स्ट में दिया है आपका एक क्यूसेक, एक क्यूसेक 28.3 लीटर्स के आपके बराबर होता है। लेकिन क्यूसेक का मतलब क्या होता है, यहाँ पे एक क्यूसेक इक्वल 28.3 लीटर्स तो लिख दिया है। तो देखो, जब सिंचाई स्रोत से, कोई भी स्रोत रहे आपका, चाहे कुआं रहे, चाहे ट्यूबवेल रहे, चाहे वो पॉन्ड रहे, ठीक। तो जब सिंचाई स्रोत से एक घन, क्या जी, एक घन फीट प्रति सेकंड से पानी बहता है, तब उसको अपन एक क्यूसेक कहते हैं। तब उसको हम क्या कहते हैं, एक क्यूसेक। तो एक क्यूसेक बराबर कितना हुआ, एक घन फीट प्रति सेकंड, ठीक है, एक घन फीट प्रति सेकंड। और एक घन प्रति फीट सेकंड बराबर होता है आपका 28.3 लीटर्स। दैट्स क्लियर, ठीक है। अगर गैलन में बताऊं तो गैलन में होगा 6.25 गैलन, आप लिख लेना कहीं पे, गैलन में होगा 6.25 गैलन, क्यूसेक का बता रहा हूँ, ठीक। तो ये हो गया क्यूसेक। अब सेकेंड ऑप्शन में दिया है वन क्यूमिक। अब क्यूमिक का मतलब क्या होता है, तो क्यूमिक का अर्थ ये होता है कि आपका घन मीटर प्रति सेकंड, एक घन मीटर प्रति सेकंड, जल की वह मात्रा जो एक घन मीटर प्रति सेकंड की गति से किसी बिंदु से बह रही हो, वो आपकी क्यूमेक कहलाती है। एक क्यूमेक बराबर होता है आपका एक हज़ार लीटर या फिर टेन दी पावर थ्री, ठीक है, ओके जी। चलो, एक क्यूमेक का मतलब समझ गए हो गए आप लोग। एक घन मीटर प्रति सेकंड होता है भाई, पहले से बता रहा हूँ, लिखते जाओ, एक घन मीटर प्रति सेकंड होता है। उसमें क्या था, क्यूसेक में फीट था, इसमें क्या है, क्यूमेक में मीटर है, ठीक। और एक हज़ार लीटर इसके बराबर होता है, अगर गैलन में इसको बता दूं तो गैलन में होता है 220 गैलन, ठीक है। चलो नेक्स्ट है हमारा वन हेक्टेयर मिलीमीटर। इसका मतलब होता है दस हज़ार लीटर। क्या होता है? दस हज़ार लीटर या फिर ten the power of four. Okay, ये क्या होता है? एक हेक्टेयर मिलीमीटर। तो जब एक हेक्टेयर क्षेत्रफल में एक एम एम गहरा या ऊंचा पानी भरा होता है तब इसे क्या कहते हैं? एक हेक्टेयर एम एम कहते हैं। ठीक है, एक हेक्टेयर एम एम बराबर कितना होता है? तो एक हेक्टेयर एम एम बराबर होता है आपका दस हज़ार लीटर। <clears throat> क्लियर। अब बात करते हैं एक हेक्टेयर सेंटीमीटर की। तो जब एक हेक्टेयर क्षेत्रफल में एक सेंटीमीटर गहरा या ऊंचा पानी भरा हो तब उसे हम एक हेक्टेयर सेंटीमीटर या हेक्टेयर सेंटीमीटर कहते हैं। एक हेक्टेयर सेंटीमीटर बराबर कितना होता है? तो एक हेक्टेयर सेंटीमीटर बराबर होता है दस सॉरी एक लाख लीटर। ठीक है, एक लाख लीटर होता है। ठीक है, तो इतना याद रखिएगा। चलो अगला देखते हैं एक हेक्टेयर मीटर। एक हेक्टेयर मीटर बराबर होता है एक लाख एक करोड़। ठीक है, एक करोड़ लीटर, एक करोड़ ही है ना? हाँ जी, एक करोड़ है, एक करोड़ लीटर। ठीक है ना, किसके बारे, किसके में? एक हेक्टेयर मीटर में। चलो इसके बाद है मेज़र ऑफ वाटर। ये आपको इतना नहीं पूछा जाता, बट आपको तीन चीज़ें या इसमें याद रखनी है। मैं आपको तीन चीज़ों के बारे में डिस्कस करा देता हूँ थोड़ा सा और, क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाओगे फिर इसमें। तो मैं आपको इसको तीन चीज़ों के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए जनरली क्यूसेक आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, आपका वन क्यूमेक भी पूछा जा चुका है और वन हेक्टेयर सेंटीमीटर पूछा गया है। ये तीनों ही पूछे गए हैं, बाकी दो नहीं पूछे गए हैं। तो तीनों को आपको याद रखना है, कुछ ज़्यादा ही। दो जो हैं उसको याद ना रखो तो भी ठीक, और अगर आप याद रख सकते हैं तो उसको ज़रूर याद रखें। चलिए अब मेज़र ऑफ वाटर हाइट, ठीक है ना। तो देखिए वन एटम, तो वन एटम का मतलब क्या होगा एटमॉस्फेरिक का आपका 1036 सेंटीमीटर ऑफ वाटर, वन बार में 1023 सेंटीमीटर ऑफ वाटर, ठीक है। तो ये आपका क्या है, measure of water height, height को क्या करते हैं, मेजर करते हैं। देन है कंजर्वेशन यूनिट। तो जैसे वन कंजर्वेशन यूनिट यहाँ पे इसलिए मैंने मेंशन किया है ताकि आप क्या कर सको, जो भी हमने पीछे क्वेश्चन प्रैक्टिसेस की, कुछ क्वेश्चंस और भी हैं जो आपको प्रैक्टिसेस करनी रहती हैं, तो आपको रिमेंबर रखना है कि जैसे वन हेक्टेयर इक्वल कितना होता है दस हज़ार मीटर स्क्वायर, वन हेक्टेयर बराबर पाँच बीघा, वन बीघा बराबर दो हज़ार मीटर स्क्वायर मतलब zero point two hectare, one hectare बराबर two point four seven एकड़, वन एकड़ बराबर zero point four zero five hectare. तो ये आपका कंजर्वेशन यूनिट्स हैं जो आपको रिमेंबर रखने हैं। क्वेश्चन पूछा जाता है दस हज़ार मीटर स्क्वायर बराबर कितना हेक्टेयर होता है, ठीक है, टू पॉइंट फोर सेवन एकड़ बराबर कितना हेक्टेयर होता है, पाँच बीघा बराबर कितना हेक्टेयर होता है, या वन हेक्टेयर में कितने बीघे होते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कभी-कभी पूछे जाते हैं, तो आपको उस चीज़ को क्या करना है, रिमेंबर रखना है। देन है क्लासिफिकेशन ऑफ वाटर शेड। तो वाटर शेड जनरली क्या है, जो भी आपका वर्षा जल होता है उसको एकत्रित करने के लिए हम क्या बनाते हैं, एक एरिया ले लेते हैं, वहाँ पे हम वाटर शेड क्रिएट करते हैं पत्थरों के सहारे से, ठीक। तो सबसे पहला है मिनी वाटर शेड। तो आपको ज़्यादा इसमें रिमेंबर नहीं रखना, आपको दो तीन जैसे मिनी वाटर शेड है और आपका माइक्रो वाटर शेड है, ठीक है। और बाकी एक और चीज़ आपका क्या पूछा गया है, माइक्रो वाटर शेड, मिनी और माइक्रो दो चीज़ आपके एग्ज़ाम में पूछा गया था, बाकी आपको रिमेंबर रखना होगा तो आप रख सकते हैं। मिनी वाटर शेड जिसमें आपका एरिया होता है ten to hundred hectare, micro water shed में होता है हंड्रेड टू वन थाउजेंड, और mini sorry milli water shed जो होता है इसमें one thousand to ten thousand hectare, sub micro water shed में टेन थाउजेंड टू फिफ्टी थाउजेंड, और माइक्रो हाँ माइक्रो वाटर शेड जो होता है इसमें आपका फिफ्टी थाउजेंड से भी ज़्यादा हेक्टेयर एरिया में जो वाटर शेड है वो आपका क्या किया जाता है, क्रिएट किया जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है वो आपको याद रखनी है, और बाकी जो जो चीज़ें मैंने आपको बताई है उन सभी चीज़ों को भी आपको क्या है रिमेंबर रखना है, यानी कि याद करके रखना है। आशा है आप सभी को आज का जो क्लास है, अभी का जो क्लास है वो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के पास। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अभी आपका जो IRRIGATION है वो कम्प्लीटली नहीं हुआ है, आपका इसमें और बची हुई है, तो उसको मैं नेक्स्ट की जो क्लास रहेगी उसमें मैं कंप्लीट जो आपका IRRIGATION है उसको कंप्लीट कर दूंगा। हम उसके बाद फिर नेक्स्ट चैप्टर आपके एग्ज़ाम के लिए क्या करेंगे जी, लेके आएंगे। तो जुड़े रहो हमारे साथ, सब्सक्राइब कीजिएगा। जय जवान जय किसान, धन्यवाद।